इस मॉड्यूल में हम प्री एक्सपेरिमेंटल डिज़ाइंस जो इससे पिछले मॉड्यूल में हमने पढ़े थे, उनके ज़रिए से कौन कौन से threats to validity of research findings हैं जिनको हम एड्रेस कर पाते हैं या नहीं कर पाते, इसको इस एक टेबल के ज़रिए से समझते हैं। सिर्फ याद दहानी के लिए मैं आपसे गुजारिश करूं कि मैंने शुरू में अर्ज़ किया था कि रिसर्च डिज़ाइंस जो हैं ये बुनियादी तौर पे जो रिसर्च फाइंडिंग्स की वैलिडिटी से रिलेटेड थ्रेट्स हैं उनको कंट्रोल करने के लिए डिज़ाइंस का इस्तेमाल किया जाता है। अब जब हमने प्री एक्सपेरिमेंटल डिज़ाइंस देखे तो हम देखते हैं कि प्री एक्सपेरिमेंटल डिज़ाइंस में से कौन सा डिज़ाइन इस्तेमाल किया जाए तो कौन से थ्रेट्स कंट्रोल हो जाते हैं और कौन से थ्रेट कंट्रोल नहीं होते। कोई भी रिसर्च डिज़ाइन जो इनमें से मैक्सिमम थ्रेट्स को कंट्रोल कर सकेगा वो हमारे लिए अच्छा रिसर्च डिज़ाइन कहलाएगा एक्सपेरिमेंट का। तो आप अगर ऊपर वाले देखें हेडिंग्स में तो आपको नज़र आएगा कि सोर्सेज ऑफ जो इनवैलिडिटी हैं उनमें इंटरनल भी हैं और एक्सटर्नल भी हैं, ये हम इससे पहले पढ़ चुके हैं। और फिर वर्टिकली अगर आप देखें तो उन तीनों डिज़ाइंस के नाम लिखे हुए हैं जिनको हम प्री एक्सपेरिमेंटल डिज़ाइंस कहते हैं। One shot case study, one group pre test post test design था और स्टैटिक ग्रुप कंपैरिजन्स थे। अब इसमें देखिए तो जिन जगहों पे आपको इस टेबल में माइनस का साइन लिखा हुआ नज़र आता है, माइनस के साइन से यहाँ मुराद, और ये नीचे मैंने इस टेबल के नीचे आपको इसकी तफसील भी मिल जाती है कि ये वो थ्रेट्स हैं जो कंट्रोल नहीं होते, जिनके साथ ये नेगेटिव का साइन बना हुआ है। अच्छा, जिनके साथ प्लस है और वो ब्रैकेट में डला हुआ है तो इससे मुराद है कि ये वो थ्रेट्स हैं जो इस डिज़ाइन की स्टडीज़ से मुंसलिक बात ही नहीं है, इससे इरेलीवेंट हैं ये, इसमें ये इसमें इनसे इनका ताल्लुक ही कोई नहीं इससे। सो ये भी एक तरह से कंट्रोल्ड ही है, जब इससे मुतल्लिक नहीं है तो कंट्रोल्ड ही है, समझ लें। और फिर जहाँ सिर्फ प्लस का निशान लिखा हुआ नज़र आए, इसका मतलब है कि इस डिज़ाइन ने इस थ्रेट को कंट्रोल किया है। सो वो भी, सो दूसरे लफ्ज़ों में प्लस का निशान या ब्रैकेट के अंदर प्लस का निशान होगा तो ये वाले थ्रेट्स जो हैं वो इस डिज़ाइन पर असरअंदाज नहीं होते। जहाँ जहाँ नेगेटिव साइन है तो वो इस थ्रेट, इस मॉडल, इस डिज़ाइन के होते हुए भी ये वाले थ्रेट एग्जिस्ट करते हैं। अब आप देखिए कि जिसके साथ जितने ज़्यादा नेगेटिव साइन नज़र आएंगे, इसका मतलब है कि वो उतना वीक डिज़ाइन है in terms of using it as a research design. तो आपको इस टेबल में बहुत सारे नेगेटिव साइन नज़र आएंगे तीनों डिज़ाइंस के सामने।
वन शॉट केस स्टडी में ज़्यादातर ब्रैकेट के अंदर प्लस का निशान है, जिसका मतलब ये है कि ये इससे रेलेवेंट बात ही नहीं थी। जब भी आप ये डिज़ाइन यूज़ कर रहे होंगे तो या जो स्टडी करें जिसमें ये डिज़ाइन है तो ये इसके मुतल्लिक बातें नहीं हैं। लेकिन आप देखिए उनके अलावा ऐसा कोई थ्रेट नहीं है जिसको ये डिज़ाइन खुद कंट्रोल करता हो, यानी जहाँ सिर्फ प्लस का निशान नज़र आए बगैर ब्रैकेट के तो वो वाली जगह थी, कोई एक भी ऐसा थ्रेट नहीं है जिसको ये डिज़ाइन खुद कंट्रोल करता है। जबकि इनमें से सिर्फ अगर आप देखिए तो जो तीसरा है जिसको आप स्टैटिक ग्रुप डिज़ाइन कहते हैं, उसके अंदर आपको नज़र आएगा कि हिस्ट्री वाले इफ़ेक्ट को, क्योंकि उसमें कंट्रोल ग्रुप पाया जाता है तो हिस्ट्री वाला जो इफ़ेक्ट है वो इस डिज़ाइन से कंट्रोल होता है, बाकी थ्रेट्स उसके भी या इर्रेलेवेंट हैं या वो इसको कंट्रोल नहीं करता। इसी तरीके से अगर आप one group pre test post test design की बात करें तो इसमें एक एक फैक्टर मैचुरेशन है जिसको ये कंट्रोल कर सकता है ये डिज़ाइन। बाकी तमाम फैक्टर्स इसमें भी अनकंट्रोल्ड रहते हैं या वो इरेलीवेंट होते हैं। सो आप देखिए कि ये जो जिसको मैंने शुरू में अर्ज़ किया था कि ये प्री एक्सपेरिमेंटल डिज़ाइंस जो हैं ये अपने कंट्रोल्स के लिहाज से वीकेस्ट डिज़ाइंस हैं। ये threats to validity of findings को निग्लिजिबली एड्रेस करने की पोजीशन में होते हैं। सो इसलिए इनका इस्तेमाल हम बहुत ज़्यादा प्रेफर नहीं करते अपनी रिसर्चेस के अंदर जी। सो इसी तरह अब आप इन डिज़ाइंस की जब भी जज करना होगा अहमियत को तो साफ ज़ाहिर है डिज़ाइन की अहमियत का अंदाज़ा या डिज़ाइन की एफिशिएंसी का अंदाज़ा इनके थ्रेट्स कंट्रोल करने की सलाहियत के साथ मुंसलिक है और वो आपको इस टेबल से नज़र आ रही है।